और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन उन्हें मिलती रहे। और जिन्होंने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है उनको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वह वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। क्योंकि research methodology ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप अगर शुरुआत से नहीं देखेंगे तो आपको उतना समझ में नहीं आएगा। तो आप अगर स्टार्टिंग से देखेंगे एक एक चीज़ तो आपको आगे आने वाली चीज़ें ज़्यादा क्लियरली समझ में आएंगी। तो यहाँ पर जो स्टेप्स हैं research design के, उनको मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा। तो वो सिर्फ एग्जाम्पल आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए है, ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। उन एग्जाम्पल्स को ये यूज़ नहीं है कि मतलब कि वो रियल एग्जाम्पल हैं, वो सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए एग्जाम्पल हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे research design होती क्या है। तो research design क्या होती है कि एक फ्रेमवर्क होता है या ब्लूप्रिंट मान सकते हैं। तो research design क्या होती है, जैसे आपको मान लीजिए कोई घर बनवाना है तो उसके लिए सबसे पहले आप क्या करते हैं, एक नक्शा बनवाते हैं। तो नक्शा क्या होता है, एक ब्लूप्रिंट की तरह होता है। उसमें यह होता है कि कौन सा कमरा कहाँ पे होगा, किस डिज़ाइन में होगा आपका घर। तो वो आपको एक डिज़ाइन बना के देता है कि वो आपका घर जो बनना है वो कैसे बनेगा। तो ऐसे ही आपकी research design जो है वो आपको research में गाइड करती है कि आपको ये ये स्टेप फॉलो करने हैं, इस स्टेप को फॉलो करने के बाद आप research के फाइंडिंग्स पे या रिजल्ट पे पहुंच सकते हैं। तो ये एक ब्लूप्रिंट की तरह काम करती है जो आपको क्लियर कर देती है, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको research कैसे करनी है, ठीक है, आपको कौन से स्टेप फॉलो करने हैं। तो ये होती है research design. आगे बढ़ते हैं। आगे जो research design का सबसे पहला स्टेप है, तो यहाँ से research design शुरू होती है। तो आप ये स्टेप नोट कर लीजिएगा, ये नंबर वन स्टेप है। तो नंबर वन स्टेप है आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। तो जब भी कोई research स्टार्ट करते हैं तो हमको एक प्रॉब्लम होती है, तभी तो हम research स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपको पता होगा research कब होती है। research तब होती है जब आपको किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए होता है या आपको किसी चीज़ की ज़रूरत होती है। क्योंकि आपने सुना भी होगा, आवश्यकता आविष्कार की जननी है। तो ये जो आपका सेंटेंस है इसको आप ध्यान में रखिए। तो इससे पता चलता है कि जब हमें किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तब हम research स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे हवाई जहाज़ की खोज तो तभी हुई जब उसकी ज़रूरत पड़ी। अगर हमको ज़रूरत नहीं होती तो हवाई जहाज़ क्यों बनाया जाता। तो यहाँ पे हवाई जहाज़ के निर्माण में प्रॉब्लम क्या थी, मतलब यहाँ पे जो क्वेश्चन था या प्रॉब्लम थी कि हवाई जहाज़ क्यों बनाया जाए या हवाई जहाज़ बनाया जाए, तो वो प्रॉब्लम क्या थी कि हमें एक जगह से दूसरी जगह कम समय में कैसे पहुंचा जाए। तो ये हमारी प्रॉब्लम थी। तो वहाँ पे हमारी प्रॉब्लम थी कि एक जगह से दूसरी जगह हम कम समय में कैसे पहुँच सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हवाई जहाज़ का निर्माण किया गया। तो यहाँ पे आपको समझ गए होंगे कि एक research प्रॉब्लम होती है, उसको हमको आइडेंटिफाई करना होता है, यानी ढूंढना पड़ता है कि कौन सी research प्रॉब्लम है जिसको हम सॉल्व करें ताकि हम कोई रिजल्ट पे पहुंच सकें। तो ऐसे ही research शुरू करने से पहले आपको प्रॉब्लम ढूंढनी होगी कि हमें किस प्रॉब्लम पर research करनी है या हमारी प्रॉब्लम क्या है।
तो अगला स्टेप है रिव्यू ऑफ लिटरेचर। तो ये सेकंड स्टेप है रिव्यू ऑफ लिटरेचर। तो यहाँ पे रिव्यू ऑफ लिटरेचर का मतलब क्या है, जब आपको कोई research करनी है, शुरू करनी है, तो किसी टॉपिक पे आपने प्रॉब्लम आपको मिल गई, आपने प्रॉब्लम देख ली, उसके बाद उस प्रॉब्लम के बारे में उस पर्टिकुलर फील्ड या जिस फील्ड की आप research कर रहे हैं उस पर क्या-क्या research हो चुकी है, किस किस ने research की है, आप उनके जो क्या कहते हैं फाइंडिंग्स हैं, पेपर्स हैं, उनको आप पढ़ेंगे, उनके बारे में जानेंगे, उसको और देखेंगे, उनके साइटेशन के थ्रू और ज़्यादा डीपली देखेंगे, तो आपको एक रिव्यू हो जाएगा कि कौन-कौन सी research हो चुकी है, कैसे कैसे उन्होंने काम किया है, किस किस चीज़ पे research हो चुकी है उस जो आपकी फील्ड है या आपका टॉपिक है उससे रिलेटेड। तो आप एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं कि जैसे एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ये आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए। तो जैसे कि आप एक डेली लाइफ का एग्जांपल है कि आपको पिज़्ज़ा बनाना है, तो पिज़्ज़ा तो ज़्यादातर ओवन में बनता है, तो ओवन में बनता है तो ओवन आपके पास नहीं है, तो आपके पास research प्रॉब्लम क्या है कि आपको कढ़ाई में पिज़्ज़ा कैसे बनाना है। तो पिज़्ज़ा आपको कढ़ाई में कैसे बनाना है, ये आपकी research प्रॉब्लम है। तो अब आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले यूट्यूब पे जाएंगे, आप वहाँ देखेंगे कि कैसे कैसे पिज़्ज़ा बनता है, उसकी क्या स्टेप हैं, कैसे हम क्या चीज़ें उसमें यूज करते हैं। तो आप एक तरह से आप रिव्यू कर रहे हैं उसका। उसके बाद आप कोई रेसिपी बुक देखेंगे कि उसमें कैसे बनाया गया है। आप बहुत जगह से सर्च करेंगे कि कहाँ कहाँ कैसी कैसी प्रोसेस के द्वारा पिज़्ज़ा को बनाया जाता है। पर आपकी research प्रॉब्लम है कढ़ाई में कैसे बनाना है। तो आप जब सारे जो लिटरेचर हैं उनको रिव्यू कर लेंगे तो उसके बाद आप ये समझ जाएंगे कि आपको कैसे काम करना है या उस पर क्या काम हो चुका है। तो यहाँ पे सिर्फ एग्जाम्पल था। तो रिव्यू ऑफ लिटरेचर का मतलब यही है कि आप उससे रिलेटेड कोई भी चीज़ को आप देख सकते हैं कि उसमें क्या-क्या काम हो चुका है। पर research के मामले में आप यूट्यूब से तो कुछ नहीं देख सकते हैं, वो सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बताया है। क्योंकि research के लिए आप अगर, अगर कोई research टॉपिक है उस पर आपको कुछ रिव्यू करना है लिटरेचर का, तो आप गूगल स्कॉलर से देख सकते हैं, जे स्टोर एक प्लेटफॉर्म है वहाँ से आप जर्नल्स डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो वहाँ पे आप लिटरेचर का रिव्यू कर सकते हैं। तो अब अगला स्टेप है, जो तीसरा स्टेप है, फॉर्मुलेटिंग ऑफ हाइपोथेसिस, यानी फॉर्मुलेटिंग या हाइपोथेसिस। तो सबसे पहले जानते हैं कि हाइपोथेसिस होती क्या है। तो हाइपोथेसिस क्या होती है, एक एजम्पशन है, आप एज्यूम करते हैं किसी चीज़ को, टेंटेटिव एजम्पशन है कि एक लॉजिकल वे में कि आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं या अंदाज़ा लगाते हैं अपनी research प्रॉब्लम के लिए। जैसे कि आपने एक हाइपोथेसिस एज्यूम कर ली कि कढ़ाई में पिज़्ज़ा बनता है, ठीक है, आपने एक अंदाज़ा लगाया, तो अब आप अपने research में इस काम को प्रूव करेंगे कि कढ़ाई में पिज़्ज़ा बनता है। तो हाइपोथेसिस ये होती है कि हाइपोथेसिस सिर्फ आप एक अपने एजम्पशन के लिए, अपने अंदाजे के लिए आप एक सोच लेते हैं, तो उसको आप प्रूव करते हैं जब research के थ्रू, तो आपको रिजल्ट मिलता है। तो फॉर्मुलेटिंग हाइपोथेसिस का मतलब यही है कि आप एक एज्यूम कर लें कि क्या-क्या हम करना है, तो आपके लिए एक लाइन में एक एज्यूम कर सकते हैं। जैसे कि एक अदर एग्जांपल हम देखें तो मैंने पिछली वीडियो में बताया था आपको, चॉकलेट खाने से स्ट्रेस कम होता है, ठीक है। तो ये आपका हाइपोथेसिस हो गई कि चॉकलेट खाने से स्ट्रेस कम होता है, ठीक है। तो ये आपका एक हाइपोथेसिस आपने बना ली। अब आपको इसी पे काम करना है कि चॉकलेट खाने से स्ट्रेस कम होता है, तो आपको इस पर research करनी है कि कैसे कम होता है, ठीक है। तो ये एक आपकी हाइपोथेसिस हो गई, आपने एक सिर्फ एजम्पशन बना लिया है। अगले स्टेप पे चलते हैं। अगला स्टेप है preparing a, preparing a research plan. जहाँ पे अपना research प्लान आपको बनाना है। तो research प्लान बनाने का मतलब क्या है कि आपको कौन से टूल्स लगेंगे, डाटा कलेक्शन कैसे करना है, आप इसका एक स्टेप बाय स्टेप एक प्लान बना लेते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, research प्लान, ठीक है। कि आपको काम कैसे करना है, आपको कैसे डाटा कलेक्शन करना है, आपको कहाँ जाना है, आप किसके थ्रू डाटा कलेक्शन करेंगे, कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे, ठीक है। तो उसको आप क्या कहेंगे, research प्लान, कि आपने प्लानिंग कर ली है कि आपको काम कैसे करना है। जैसे एग्जांपल मैंने आपको अभी पिज़्ज़े का दिया था, तो पिज़्ज़ा में आपको सबसे पहले देखना होगा कितना मैदा लगेगा, आपको कितनी वेजिटेबल्स लगेंगी, आपको कितनी चीज़ यूज होगी, आपको कौन-कौन से बर्तन ज़रूरी होंगे उसमें। तो ये आपकी एक प्लानिंग हो गई कि आपने प्लान कर लिया कि ये चीज़ें हमको ज़रूरत होंगी तो हमको ऐसे बनाना है, ठीक है। तो इससे आप समझ गए होंगे कि research प्लान क्या होता है। तो आपको प्रिपेयर ए research प्लान, ठीक है। इस स्टेप के बाद अगला स्टेप है डेवलपिंग डाटा कलेक्शन इंस्ट्रूमेंट। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि डाटा कलेक्शन इंस्ट्रूमेंट, कि आपको जब डाटा कलेक्शन करना होगा अपनी research से रिलेटेड, तो आप क्या करेंगे, आप डाटा कलेक्शन कैसे करना है। तो सबसे पहली बात तो यही आ गई कि डाटा कलेक्शन कैसे करना है। तो यहाँ पे होगा कि डाटा कलेक्शन करने के लिए कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज होंगे। आप कैसे करेंगे डाटा कलेक्शन, आप किसी को क्वेश्चनायर भी भेज सकते हैं, आप किसी को क्या कहते हैं इंटरव्यू के थ्रू आप डाटा कलेक्शन कर सकते हैं, आप ऑब्जर्वेशन के थ्रू कर सकते हैं कि आप सिर्फ ऑब्जर्व कर रहे हैं अपने जो सैंपल हैं आप उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं, लोगों को ऑब्जर्व कर रहे हैं ताकि आप डाटा कलेक्ट कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे लिखा है कि ये टूल्स और इंस्ट्रूमेंट डिसाइड करता है कि डाटा कलेक्शन कैसे किया जाए, ठीक है।
जैसे कि एग्जांपल के तौर पर ले लेते हैं जनगणना। जनगणना आपने देखी होगी, तो जनगणना वाले घर घर जाते हैं, तो वहाँ क्या करते हैं, एक उनके पास एक पर्चा होता है, पेपर होता है, उसी पे टेबुलर फॉर्म में वो सब लिखा रहता है कि कितने बच्चे हैं किसी के घर में, कितने वृद्ध रहते हैं या कितने औरतें रहती हैं, महिलाएँ रहती हैं। तो इस चीज़ का वो एक डाटा बना लेते हैं। तो वो एक तरीका है डाटा कलेक्शन का, तो वो भी एक टूल है कि सर्वे मेथड भी होता है डाटा कलेक्शन टूल में, तो ये एक डाटा कलेक्शन का टूल है। तो यहाँ पे ये बताया गया है सिस्टम में कि आपको डाटा कलेक्शन इंस्ट्रूमेंट डेवलप करने हैं, ठीक है, कौन-कौन से करने हैं वो आपको अपनी research के अकॉर्डिंग ही चूज़ करना पड़ता है। तो अब हम सबसे पहले देखेंगे, ये स्टेप नहीं है वैलिडिटी और रिलायबिलिटी, ये डाटा कलेक्शन में ही आता है कि या आपकी research में भी आता है कि डाटा कलेक्शन में आता है कि आपकी डाटा जो है कितना वैलिड है और कितना रिलायबल है, या आपकी research जो है कितनी वैलिड और कितनी रिलायबल है। तो इसके बारे में मैंने कहा था कि आपको बताऊंगा कि वैलिडिटी के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो वैलिडिटी क्या होती है, यहाँ पे सबसे बड़ी वैलिडिटी है कि आप जब डाटा कलेक्शन करने जा रहे हैं तो आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि आपको कौन सा टूल यूज़ करना है, क्योंकि आपको अगर किसी को दूर से ऑब्जर्व करना है तो आप उसको क्वेश्चनायर अगर दे रहे हैं तो वो वैलिड इंस्ट्रूमेंट नहीं हुआ आपका डाटा कलेक्शन का। तो यहाँ पे सबसे पहले चूज़ करना होगा कि आपको कौन सा डाटा कलेक्शन टूल यूज़ करना है, यानी आपको वैलिड टूल यूज़ करना है। और अगर इसको research के पर्पज़ से देखें तो वहाँ पे होता है कि वैलिडिटी क्या होगी कि आपकी जो research है, यानी आपकी जो रिजल्ट आया है वो लार्जर पॉपुलेशन पे, यानी बहुत लोगों के लिए काम आना चाहिए। जैसे कि आपने कोरोना वैक्सीन तो बना दी, पर वो सिर्फ चार लोगों पे असर कर रही है, बाकी किसी पे असर नहीं कर रही है। या आपने जितने सैंपल लिए थे सिर्फ उन्हीं पे असर किया, बाकी किसी पे असर नहीं किया, तो आपकी वो research वैलिड नहीं हुई। तो यहाँ पे वैलिडिटी का मतलब है कि जो आप research कर रहे हैं या आप डाटा कलेक्ट कर रहे हैं वो वैलिड होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे रिलायबिलिटी क्या होती है। तो रिलायबिलिटी होती है कि आपकी research कितनी कंसिस्टेंट है, ठीक है, और आपका डाटा जो आपने कलेक्ट किया है वो कितना कंसिस्टेंट है। तो यहाँ पे उसको हम कैसे समझेंगे कि जैसे आपने research की, आपका रिजल्ट आ गया, पर आपने जो रिजल्ट आया आपके पहली बार आपने एक research की उसमें एक रिजल्ट आ गया कुछ, आपने दोबारा वही प्रोसेस यूज की, उसी प्रोसेस से वही research दोबारा की, इस बार रिजल्ट आपका दूसरा आ रहा है। फिर आपने तीसरी बार फिर से वही research की, इस बार रिजल्ट अलग आ रहा है। फिर आपने एक बार और रिजल्ट उसी research को किया, फिर रिजल्ट अलग आ रहा है। तो इसका मतलब है आपकी जो research है वो रिलायबल नहीं है, कंसिस्टेंट नहीं है, क्योंकि उसमें हर बार रिजल्ट चेंज होता जा रहा है। तो यहाँ पर रिलायबिलिटी और वैलिडिटी को हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जैसा कि आपने देखा होगा कि जब शूटिंग रेंज आपने देखी होगी जहाँ पे निशाना लगाया जाता है, तो यहाँ पे उसी की तरह मैंने यहाँ पे दो आपको डायग्राम दे रखे हैं। तो शूटिंग रेंज में जब कोई जाता है या शूटिंग इसको करनी होती है, आप उसको पत्थर दे दीजिए, कह दीजिए पत्थर से यहाँ पे मारो, निशाना लगाओ, तो क्या हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे उसका मतलब क्या है, आपको उसको गन देनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि गन से ही वो शूटिंग कर सकता है। तो यहाँ पे गन क्या है, एक वैलिड इंस्ट्रूमेंट है। आप अगर पत्थर दे रहे हैं उसे कि निशाना लगाओ तो वो वैलिड इंस्ट्रूमेंट नहीं है। तो यहाँ पे यही बात हो रही है कि वैलिडिटी क्या होती है, ठीक है। अब यहाँ पे रिलायबिलिटी देखते हैं। तो रिलायबिलिटी का मीन्स ये है कि आपने निशाना लगाया, आपने गन चलाई, एक बार आपका, एक बार आपका निशाना यहाँ लगा, एक बार आपका निशाना यहाँ लगा, एक बार यहाँ लगा, एक बार यहाँ लगा, एक बार यहाँ लगा। तो आपका मेन पर्पज़ क्या था, आपका निशाना यहाँ पे लगाना था, पर आपका निशाना इधर उधर लग रहा है हर बार, ठीक है। और दूसरे एक आदमी ने निशाना लगाया, उसका एक बार निशाना यहाँ लगा, एक बार यहाँ लगा, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ। तो यहाँ पे आप दोनों समझ गए होंगे कि इसमें कंसिस्टेंट कौन है, यानी कौन रिलायबल है। तो यहाँ पे आपको इससे समझ आ रहा होगा कि जिसने यहाँ पे अलग-अलग जगह पे निशाने लगाए हैं वो एक रिलायबल नहीं है, यानी वो कंसिस्टेंट ही, उसमें कंसिस्टेंसी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कंसिस्टेंट, यहाँ पे ये रिलायबिलिटी नहीं हो सकती है, और ये आपका एक रिलायबल है क्योंकि यहाँ पे कंसिस्टेंट उसने एक ही जगह पे निशाना लगाया है, ठीक है। तो आप इससे समझ गए होंगे कि रिलायबिलिटी और वैलिडिटी में क्या डिफरेंस है और इसकी क्या इम्पोर्टेंस है research में और डाटा कलेक्शन में। आगे बढ़ते हैं तो अगला स्टेप है डाटा कलेक्शन। तो नेक्स्ट स्टेप है डाटा कलेक्शन। तो डाटा कलेक्शन का मतलब है अब आपने सब कुछ तय कर लिया, आपने इंस्ट्रूमेंट बना लिए कि किस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू आपको या किस टूल के थ्रू आपको डाटा कलेक्ट करना है। तो अब डाटा कलेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, आपने जो एक टारगेट पॉपुलेशन चूज़ की थी कि हमको इनसे डाटा कलेक्ट करना है, यानी एक सैंपल आपने चूज़ किया था, तो आपको क्या करना है, आप अगर ऑब्जर्वेशन, आपकी research ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है कि आप किसी को बिहेवियर को चेक करना चाहते हैं तो आप ऑब्जर्वे ऑब्जर्वेशन के थ्रू डाटा कलेक्ट कर सकते हैं, या आप इंटरव्यू के थ्रू डाटा कलेक्ट कर सकते हैं, या आप उसका टेलीफोनिक इंटरव्यू कर सकते हैं। देन आप उसको क्वेश्चनायर भी मेल कर सकते हैं। जैसे आपको डाटा चाहिए, आपको क्वांटिटेटिव डाटा चाहिए, तो आप उसको क्वेश्चनायर भी मेल कर सकते हैं। तो आपने देखा ही होगा, आपके अगर आप कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ते होंगे तो आपके पास आपके सीनियर्स के क्वेश्चनायर गूगल फॉर्म के रूप में आते रहते होंगे कि ये फॉर्म है, आप भर दीजिए ताकि उनको डाटा एक मिल जाए आपसे। तो ये भी एक टेक्निक है डाटा कलेक्शन की। तो यहाँ पे डाटा कलेक्शन में इतना ही होता है कि आपको डाटा कलेक्ट करना पड़ता है बाय डिफरेंट फॉर्म्स, ठीक है।
तो अगला है, अगला स्टेप है एनालाइजिंग डाटा। तो एनालाइजिंग डाटा मीन्स क्या है, अब आपको डाटा मिल गया, आपने कलेक्ट कर लिया हर चीज़ से डाटा, आपने अपने सैंपल से डाटा कलेक्ट कर लिया। अब डाटा कलेक्ट करने के बाद क्या है, अब उसको आप टेबुलर फॉर्म में लगाएंगे या उसको चार्ट के फॉर्म में बना सकते हैं या उसको ग्राफिकल रिप्रेजेंट कर सकते हैं आप। जैसे आपने ग्राफ देखे ही होंगे कि ग्राफ ऐसे आते थे, ऐसे ग्राफ बने होते थे या इस तरह से ग्राफ बने होते थे जहाँ पे बार बार चार्ट होता था, ठीक है। तो आप उसको ग्राफिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट कर लेंगे, उसको एनालाइज करेंगे कि डाटा में क्या था, आपके रिजल्ट से कैसा मैच कर, मतलब सॉरी आपकी हाइपोथेसिस से वो कैसे मैच कर रहा है। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट स्टेप ये है कि टेस्टिंग द हाइपोथेसिस। बहुत जगह है टेस्टिंग हाइपोथेसिस अलग स्टेप दिया गया है, पर मैंने इसमें यहीं पे शामिल कर दिया गया है, तो इसको आप यहीं से समझ लीजिए कि आपको जब डाटा आपको एनालाइज करना है, जब आपने एनालाइज कर लिया डाटा, आपने एक रिजल्ट निकाल लिया, तब आपने जो पहले हाइपोथेसिस जो फॉर्मुलेट की थी, हाइपोथेसिस बनाई थी, उससे आपको टेस्ट करनी है, ठीक है। उसको टेस्ट करोगे आप कि आपकी हाइपोथेसिस से रिजल्ट मैच कर रहा है या नहीं। तो आपकी हाइपोथेसिस से रिजल्ट मैच कर रहा है तो आपकी research सक्सेसफुल है। तो यहाँ पे ये स्टेप है इसका कि आप डाटा को एनालाइज करेंगे या प्रोसेस्ड करेंगे। प्रोसेसिंग ऑफ डाटा आपने पढ़ा ही होगा, बाया स्टैटिस्टिकल टूल्स हम करते हैं जब हम स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते हैं या सेंट्रल टेंडेंसी निकालते हैं या आप कह सकते हैं कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस निकालते हैं, तो हम उसके थ्रू डाटा को एनालाइज करते हैं या प्रोसेस करते हैं। अगला स्टेप है, जो लास्ट स्टेप है, वो है रिपोर्ट राइटिंग। अब आपने research कंप्लीट कर ली, आपने रिजल्ट निकाल लिया, आपकी जो फाइंडिंग्स हैं वो आ चुकी हैं। उसके बाद आप उसको एक रिपोर्ट के थ्रू मेंशन करेंगे, यानी उसको एक रिपोर्ट बनाएंगे कि आपने research में क्या रखा था, कैसे रखा था, उसके बारे में आपको बताएंगे। तो रिपोर्ट राइटिंग में कुछ लेआउट है ये, इसके बारे में देख लीजिए। तो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे सबसे पहले है टाइटल पेज। जब रिपोर्ट हम बनाते हैं तो उसका ये लेआउट है, इसी सीक्वेंस में होता है। तो यहाँ पे टाइटल पेज पे क्या होती है, जो आपके research का टॉप टाइटल है उसको आप यहाँ पे मेंशन करते हैं। देन उसके बाद बैकग्राउंड। तो बैकग्राउंड का मतलब क्या है कि आपने जो research की है उसका कोई हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है तो उसको आप यहाँ पे मेंशन करेंगे, उसको लिखेंगे। देन उसके बाद एक्नॉलेजमेंट। तो एक्नॉलेजमेंट में क्या होता है कि जिस जिसने आपकी research में हेल्प करी है और जिसके आपने जिस गाइड के अंडर में आपने research की है अपनी, उसको आप थैंक यू करेंगे, यानी उसका आभार व्यक्त करेंगे वहाँ पे।
देन नेक्स्ट समरी और एब्स्ट्रैक्ट। समरी और एब्स्ट्रैक्ट का मतलब आप समझते होंगे कि आपने जो research की है उसके बारे में एक ब्रीफ समरी देनी होगी, मतलब उसका एक सार बताना होगा कि आपने उस research में क्या किया है, कैसे किया है, उसको एक संक्षेप में आपको बताना है। Then next list of content and list of tables. तो लिस्ट ऑफ कंटेंट में आप बताएंगे कि आपने क्या-क्या शामिल किया था इस research में, आपकी जो ये रिपोर्ट है उसमें क्या-क्या शामिल है। और research लिस्ट ऑफ टेबल्स में क्या होगा कि आपने जो टेबल्स बनाए होंगे, जैसे मैंने कहा था कि डाटा को रिप्रेजेंट करना, तो आप टेबुलर फॉर्म में कर सकते हो, चार्ट फॉर्म में कर सकते हो या ग्राफिकल कर सकते हो। तो आपको लिस्ट ऑफ टेबल्स में आपको बताना है कि कौन से पेजेस पे कौन सी टेबल है, तो इसके बारे में आपको बताना है कि कौन-कौन सी आपने टेबल्स दे रखी हैं। देन नेक्स्ट है इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में क्या है कि आपको इंट्रोडक-, इंट्रोड्यूस करना है इसमें अपनी research को। आपने जो research जिस टॉपिक पे की है उसको आपको इंट्रोड्यूस करना है, उसको आपके उसके बारे में आपको बताना है थोड़ा कि आपने स्टार्ट कैसे की है। देन एम्स एंड ऑब्जेक्टिव। तो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव क्या होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हर research के पीछे एक एम होता है। अगर आपको कोई एम ही नहीं है या उसका कोई ऑब्जेक्टिव ही नहीं है तो वो research हो ही नहीं सकती। तो यहाँ पे एम्स या ऑब्जेक्टिव लिखना है कि वो research आपकी किस लिए काम आएगी या आपने किस लिए उस research को किया है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है या उसका एम क्या है। देन उसके बाद मेथड। तो नेक्स्ट स्टेप है मेथड। तो मेथड में क्या होगा कि मेथड में आपको बताना पड़ेगा कि आपने किस तरीके से काम किया है, स्टेप बाय स्टेप आपको बताना पड़ेगा कि आपने डाटा कलेक्शन कैसे किया, आपने कैसे सैंपल बनाया है, आपने कैसे हाइपोथेसिस बनाई है, तो उसके बारे में आपको मेथड में पूरा क्लियर बताना पड़ेगा। देन उसके बाद रिजल्ट एंड फाइंडिंग्स। तो आपका जब डाटा प्रेजेंटेशन हो गया, उसके बाद आपने डाटा को एनालाइज कर लिया, देन उसके बाद जो रिजल्ट आता है तो उसके बारे में आपको एक रिजल्ट बताना पड़ेगा कि आपका रिजल्ट क्या आया है, तो उस रिजल्ट को यहाँ पे मेंशन किया जाएगा। देन कंक्लूजन, कंक्लूजन में आपको एक ब्रीफ कंक्लूड करना पड़ेगा आपको कि आपकी research किस पे बेस्ड थी या कहाँ काम आएगी या कैसे काम आएगी, तो उसको कंक्लूड करना है अपनी आपको research को, होल research को आपको कंक्लूड करना है। देन नेक्स्ट है रेफरेंस। तो रेफरेंस में आपको पता ही होगा कि रेफरेंस में क्या करते हैं कि आपने जहाँ जहाँ से जो जो इन्फॉर्मेशन ली है या जहाँ जहाँ से आपने इन्फॉर्मेशन देखी थी जब आपने लिटरेचर रिव्यू किया था, तो उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा और आपको साइटेशन भी देना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ से आप इस research पे पहुँचे हैं, ठीक है, उसके बारे में आपको क्लियर यहाँ पे एक रेफरेंस देना पड़ेगा। तो ये टोटल research का जो डिज़ाइन था उस पर ये वीडियो बेस्ड थी। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि research design क्या होती है, उसमें कौन-कौन से स्टेप फॉलो किए जाते हैं। मैंने आपको एग्जांपल के थ्रू क्लियर समझा दिया, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, क्योंकि आपको अगर नेट में अगर इसका यूज करना है तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो इस वीडियो में आज इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.